से लेते रहेंगे। और अविनाश जगनावत भी हमारे साथ जुड़ गए हैं वल्लभनगर से। अविनाश, देखिए धरियावद का हाल हमने जाना, काफी उत्साह लोगों में वहां पर नजर आ रहा है, पार्टियां अपने अपनी जीत का दावा कर रही है। वल्लभनगर में फिलहाल किस प्रकार की हलचल, और अगर वोटिंग प्रतिशत की हम लोग बात करें तो कितना प्रतिशत वोट अब तक हो चुका है?
देखिए, अगर वल्लभनगर विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो 2 बजे तक 42.42% मतदाताओं ने अपने मताधिकार का उपयोग कर लिया।
जी।
हालांकि 1 बजे बाद मतदान की रफ्तार जो है वो धीमी जरूर हुई है और 1 से 2 बजे तक का जो मतदान प्रतिशत रहा है वो 5% रहा है। ऐसे में सुबह से जिस तरह का उत्साह दिख रहा था और हर चुनाव में देखा जाता है कि दोपहर का जो समय होता है करीब 1 बजे से लेकर 3 बजे के बीच में, इस दौरान मतदान जो है प्रतिशत वो कम होता है। लेकिन जैसे ही धीरे धीरे फिर से दोपहर का समय है तो पोलिंग बूथ मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि वहां पर मतदाता जो है वो अब धीरे धीरे पहुंचने लगे हैं। अभी कुछ देर पहले इसी पोलिंग बूथ पर 100 साल की एक अम्मा जी थी, मोहनी बाई, वो अपना वोट कास्ट करके गई थी। और मेरे साथ में दो ऐसे युवा हैं जिन्होंने कि पहली बार अपना वोट कास्ट किया है और इनके लिए एक बड़ा क्षण होता है। पहली बार वोट कास्ट करना अपने आप में एक एक्साइटिंग वाला रहता है। क्या इश्यूज जो थे जिसको लेके आपने आज वोट किया?
यही कि हमारे, मैं तो मेरे गांव के इशू की बात कर रही हूँ जहाँ मैंने वोट दिए हैं, कि हमारे गांव में अभी भी नालियाँ नहीं बनी है। जैसे कि 100 लोग रहते हैं वहाँ पे, तो अभी भी महिलाओं के लिए शौचालय नहीं है, अभी भी खुले में जाती है, नालियाँ नहीं बनी है, सड़कें नहीं है, पानी की व्यवस्था नहीं है, एक ट्यूबवेल थी वही खराब हो गई है अब, और नल की भी नहीं है। वैसे तो जिनके घर में ट्यूबवेल है सब वहीं से पानी भरते हैं, इतनी बड़ी समस्या है। और यहाँ पे सबसे बड़े भिंडर में कि इतने आर्ट्स के कॉलेज है, कॉमर्स के है, लेकिन अभी भी सरकारी साइंस का कॉलेज नहीं है, अभी भी मैं उदयपुर जाना पड़ता है पढ़ने के लिए।
बिल्कुल, देखिए पढ़ाई ये इशू है जो युवाओं के हैं। कई सारे नेता आपके पास आए होंगे प्रचार के दौरान, वो जो मुद्दे उठा रहे थे, क्या लगता है कि यूथ जो है उनके मुद्दे पे जो जातिवाद का हो सकता है, जो राष्ट्रवाद का हो सकता है, या ऐसे जो कि राजनीतिक सुर्खियां में रहते हैं, उससे क्या यूथ प्रभावी होता है वोटर?
हाँ बिल्कुल होते हैं, जो ज़्यादा फेमस होते हैं वो लोग, जो लोग गांव के लोग देखते हैं, लोग जिसकी तरफ ज़्यादा होते हैं वो उसी की तरफ हो जाते हैं। लेकिन मैंने तो यही सोच के वोट देने आई हूँ, गांव के विकास के साथ साथ शहर का भी विकास हो और लोग उसको ज़्यादा वोट दे। ज़रूरी नहीं जो परंपरा चलती आ रही है 17 सालों से जीत रहा है, इस बार हम उसी को लाए। हम इस बार मैं तो यही उम्मीद से वोट देने आई हूँ, इस बार तो हमारा नेता बदले, इतने सालों से हो रहा है जो नहीं हो, इस बार हमारे गाँव का विकास हो, अच्छी शिक्षा है, बस यही चाहती हूँ मैं तो।
बिल्कुल, शिक्षा की बात है। आपने भी पहली बार वोट दिया?
नहीं, ये मेरा दूसरा वोट है।
दूसरा वोट है। क्या इश्यूज हैं विशेषकर कि यहाँ के लड़कियों की, जिसको देख के आप वोट कास्ट करना है?
नहीं, हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ पे थोड़े मतलब शिक्षा को लेके कोई कॉलेज वगैरह, गवर्नमेंट का कोई कॉलेज नहीं है यहाँ पे, तो हम चाहते हैं यहाँ गवर्नमेंट का कोई स्कूल या कॉलेज, अगर कॉलेज कोई हो तो यहाँ पे बनाए। और हमारे थोड़ा ये वैसे अभी पिछली बार भी बहुत अच्छा काम किया है, पर हम चाहते हैं अब जो सरकार बनेगी उसका भी हमारे यहाँ पे बहुत अच्छा योगदान देवे और सारी हर एक क्षेत्र में पानी की हो या फिर पानी का भी थोड़ा समस्या रहती है, तो उसकी भी थोड़ा वो देखें कि अच्छा सब करें।
महंगाई को लेके काफ़ी जो है इशू उठाया है इस चुनाव में, क्या लगता है कि यूथ वोटर जो है वो महंगाई को लेके भी डाइवर्ट होता है, उसको लगता है कि हाँ महंगाई ज़्यादा है, पेट्रोल डीजल?
पेट्रोल का तो है ही है आजकल, हम भी अब स्कूटी चलाते हैं तो हमारे पेट्रोल का भाव बढ़ रहा है दिनों दिन, 108 115, तो हमारे लिए तो महंगे पड़ता है। इसलिए हम चाहते हैं कि अगर कोई भी उम्मीदवार आए वो कम से कम महंगाई को तो कम ही करें ताकि हमारे लिए फ़ायदा हो ऐसा।
पेट्रोल के अभी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं भाव।
हाँ, इसलिए।
बिल्कुल, देखिए ये यूथ वोटर है जिसने पहली बार या दूसरी बार अपना वोट कास्ट किया है, लेकिन उनकी सोच वही है कि शिक्षा सबको मिले, हायर एजुकेशन की जो बात की जाती है, भले ही सरकारें दावे करती है कि बालिका शिक्षा को बढ़ावा दिया जा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं छोटे कस्बे की और गांव की जो युवतियां होती है जिनका कि 12th तो हो जाता है लेकिन वो पसंदीदा सब्जेक्ट में आगे हायर एजुकेशन नहीं कर पाती है। तो कहीं ना कहीं ये ऐसे मुद्दे हैं जिनके ऊपर बात होती है लेकिन उन पर काम नहीं होता है। और आज युवा वोटर जो यहाँ पे पहुंचा है वो कहीं ना कहीं इस उम्मीद में पहुंचा है कि इस बार जब वो वोट करेंगे तो कहीं ना कहीं जो चुनाव प्रचार के दौरान बातें की जाती है, नेताओं की तरफ से जो वादे किए जाते हैं वो वादे जरूर पूरे होंगे। और कहीं ना कहीं देखिए छोटी छोटी समस्या पानी की हो, सड़क की हो, महंगाई जो है वो इनको कहना है कि भाई पेट्रोल महंगा है तो इनका भी जेब खर्च जो है वो बढ़ रहा है। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ की जो लड़कियाँ हैं उनको कहीं ना कहीं हायर एजुकेशन को लेकर जो साइंस के लिए लेके कॉलेज नहीं है, गवर्नमेंट कॉलेज यहाँ पे नहीं है, ये बातें कहीं ना कहीं युवा वोटर्स को और विशेषकर जो युवतियां हैं उनको जरूर यहाँ पे प्रभावित करती है। और आप देख सकते हैं कि धीरे धीरे मैं दिखाऊंगा पोलिंग बूथ के बाहर आप देखिए महिलाओं की बड़ी कतार है और कहा जा रहा है कि महिला सशक्तिकरण की हम बात करते हैं, यही कतार जो है वो बताती है कि किस तरह से महिलाएं सशक्त हो, ताकि अगर महिला अपने मताधिकार का उपयोग करेगी तो कहीं ना कहीं सरकारें जो है वो महिलाओं के प्रति जो है वो अपनी जो वादे हैं जो करती हैं वो पूरा करेंगी। और कहीं ना कहीं ये कतारें ये बताएगी कि देश की जो आधी आबादी है उसका भी एक बड़ा महत्वपूर्ण योगदान होता है सरकार को चुनने में और अपने क्षेत्र के जनप्रतिनिधि को चुनने में। जी।
बिल्कुल, और ये बहुत अच्छी तस्वीर भी है अविनाश की, जिस तरीके से महिलाओं की भागीदारी इस पूरी वोटिंग में देखने को मिल रही है, चाहे वल्लभनगर की हम बात करें या फिर धरियावद की बात करें, बड़ी संख्या में जो महिला वोटर है वो अपने मत का प्रयोग करे। बहुत अच्छी तस्वीरें यह है। फिलहाल उम्मीद यही की जा रही है कि समय के साथ साथ जो मत का प्रतिशत है वो भी बढ़ेगा। चलिए, बहुत धन्यवाद आप दोनों का तमाम अपडेट देने के लिए।